जिसे नलिन जी, किसी भी राज़ में आप लोगों ने मुक्यमंत्री का चहरा घुशित नहीं किया है, हलाकि ये पैटर्न हमने कई बार देखा है कि बीजिपी किसी के नाम पर नहीं आती है, लेकिन मध्य परदेश पर भी हमने देखा कि शिवराज सिंग चोहान का नाम भी न आप हर एलेक्शन में आते हैं? जिन गाओं में कठिन था बिजली पहुचाना उनसे हाथ दो दिये, फिर कहना अरे इसका देखे हमने किस गती से किया, आपने किस गती से किया, अरे बाई दूर दराज गाओं तक नहीं पहुचे क्योंकि आपके मन में वो सेवाबाव था नहीं, पूरवोतर को तो छोड़ को छोड़ दिया, आरे ले गई चाहिना तो ले जाए एक, नेरू जी का वाक्य था, एक वहाँ पर घास नहीं उकती, क्या फरक पड़ता है, सड़के नहीं बननी चाहिए बॉर्डर पे, क्योंकि फिर चीन आ सकता है वापस, ये नहीं हो सकता कि हम मजबूत हो जाए, सड़ पड़ा गाओं है, जोड़ दो, हम असान अलाके में काम कर देते, ये दो अलग मॉडल है, अंतियोद है, जो भाजपा के साथ, हमारे नीन द्याल उपादियाजी ने उस की कल्पना कीती, अंतियोद है, अंतिम कड़ी में जो खड़ा है, कड़ी में अंतिम व्यक्ति है, वह तक पहुचना है हमें यह होता है सेवा भाव यह थोड़ी नहीं होता है जो सबसे स्पास कड़ा उसकी मदद कर दो पीछे वाले बाद में देखे जाएंगे अरे हो जाएंगे तो हो जाएंगे यह कॉंग्रेस का मॉडल है फिर महादेव आप पे आ जाहिए आप यह बड़ी ह अमज नहीं आ रहा है यह इतना बड़ा आप और घोटाला आप क्या हो कैसे रहा था ऐसे वो लोग हो कैसे रहे थे पुलीस को क्या हो गया था सोरी थी वहाँ पर आपकी जो खूफिया पुलीस है सोरी थी इसलिए यह सारे चुनाव के पहले भागने के लिए हाथ दोने के लिए आरोप प्रति आरोप करके निकलने की बात है फिर आपने पूछा घोशना पत्र का जवाब उन्होंने दिया कि भाई नहीं घोशना पत्र अलग है स्कीम को अनाउंस करना गलत है मोदी जी ने क्या किया पुरानी स्कीम चल रही है बड़ा है दोनों में फरक है नई स् आते हैं कि यह स्कीम गरीबों तक पहुंचे कहिए तो सही कहेंगे नहीं स्कीम अच्छी है जानी चीए तो कि आपको भी पता है गरीबों तक मदद करनी चीए और करनाड़का में क्या हुआ वादे दे दिये उसके बाद इनका रिपोर्ट हुआ मीडिया में इनके मुख्य अगी बात की मैं ने पहले ही कहा कि देखें बोदी जी का मॉडल अलग है राहुल जी का मॉडल क्या है सत्तर साल पहले कॉंग्रिस ने अंग्रेजों को भगाया और सत्तल सारबाद उसी नहरू-गांधी परिवार के निता जो है वो क्या कहते हैं इंग्लिंड जाके अरे भ अगले भाशन में उन्होंने इसको नहीं का कॉंग्रेज भागती फिरी नहीं नहीं यह दूसरा भाशन सही है उसको नहीं गलत करिए बीजेपी गलत करिए अरे दो भाशन हुए पहले भाशन में तो कहा ही उन्होंने what is Europe and India doing about it Manish Shankar Ayerji ने क्या कहा पाकिस्तान में इनको हटाईए हमको लाईए तो आप Congress की सोच देखे कि जब लगता है इनको अंग्रेजों को भगाने की बात करता है जब जनता है इनको भगा देती है तो कहते हैं अंग्रेजों को आपाईए लोगतंतर खत्रे में कैसे है मुझे बताईए रोजगाली देते हैं Congress के नेता मोधी जी को देते हैं वाजपा को देते हैं सरकार को देते हैं अच्छी वली बाते तो आलोग जी मेरे मित्र है उन्होंने अभी इस शो में सुना दिया क्या इनको इस बोलने पर कोई रोक है? किसी ने रोका क्या आपके पास कोई फोन आया कि नहीं नहीं आलोग जी को ऐसे मत बोलने दीजे? कहा आया? उतना ही वैसे ही सम्वेधान चल रहा है अनुछेद उन्नीस के तहत वो बोल रहे हैं मैं बोलना हूँ आप प्रशन पूच र लेकिन आरोप लगला है वो राहूल गांदी जी चुने हुए व्यक्ति है चुने हुए है देश में जीतके गए जीतकर गए है वहाँ पर एक जगाहारे वायनाड से जीते वहास्पृति जी ने हरादी अमेठी में फिर उनकी सरकार बंती है हिमाचल में और विदेश में ज जाते हैं